रोज़ाना ज्ञानवर्धक चीज़ों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।
इक्यावन सालों के बाद इस महाशिवरात्रि पर बन रहा है महासंयोग। इन सात राशि वालों की चमकने वाली है किस्मत। जी हाँ, नमस्कार दोस्तों, जय माता दी। स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों, सबसे पहले तो आप इस वीडियो को लाइक करके कमेंट सेक्शन में हर हर महादेव अवश्य लिख दें। दोस्तों, आपको बताना चाहेंगे कि इस बार की महाशिवरात्रि पर ऐसी कुल सात राशि वाले लोग हैं जिनकी अब किस्मत चमकने वाली है, तो वहीं पांच ऐसी राशियां भी रहेंगी जिनको मध्यम फायदा इस दौरान देखने को मिलेगा। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि महाशिवरात्रि का पर्व भगवान शिव की भगवान शिव की आराधना के लिए खास महत्व रखता है। जितने भी शिव भक्त हैं वे इस पर्व के लिए साल भर से इंतज़ार करते हैं। इस दिन भगवान भोलेनाथ जी को खुश रखने के लिए भक्त व्रत और आराधना करते हैं ताकि उनकी मनोकामना पूर्ण हो सके। ऐसी मान्यता है कि इस दिन भगवान शिव का माता पार्वती जी से विवाह हुआ था। दोस्तों, इस बार की शिवरात्रि बहुत ही ज़्यादा खास रहने वाली है, क्योंकि इस बार इक्यावन सालों के बाद इस महाशिवरात्रि पर कई सारे विशेष महासंयोग बन रही हैं। बताना चाहेंगे कि इस बार की महाशिवरात्रि पर सर्वार्थ सिद्धि योग, अमृत सिद्धि योग और रवि योग बन रही हैं। साथ ही इस दिन मंगल और चंद्रमा की युति होने से महालक्ष्मी योग भी बनेगा। दोस्तों, यह सारे संयोग और महाशिवरात्रि का पावन पर्व, दोस्तों यह सारे संयोग के एक साथ बनने से इस महाशिवरात्रि पर कुछ राशि वालों की अब लॉटरी लगने वाली है। आज हम आपको इस वीडियो में उन्हीं राशियों के बारे में विस्तार से बताएंगे, इसलिए वीडियो को आप अंत तक ज़रूर देखें। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले महादेव को सच्चे दिल से चाहने वालों के लिए कुछ खास शब्द। आखिर करूं क्या फिक्र कि मौत के बाद जगह कहां मिलेगी, जहां होगी मेरे महादेव की महफिल, मेरी रूह वहां मिलेगी। इसी के साथ खुद को महादेव से जोड़ लो और बाकी सब महादेव पर छोड़ दो।
हर हर महादेव, हर हर महादेव। महादेव का दिया हुआ हमें सब स्वीकार है। मेरे महादेव के रहते हुए चिंता करना बेकार है। अगर आएगी मुसीबत भी तो मेरे महादेव उसे टाल देंगे। हम महादेव के भक्त हैं, हमें महादेव ही संभालेंगे। आंधी तूफान से वे लोग डरते हैं जिनके मन में प्राण बसते हैं, और वह मौत देखकर भी हंसते हैं जिनके मन में मेरे महादेव बसते हैं। जी हाँ दोस्तों, अगर आप महादेव के सच्चे भक्त हैं तो वीडियो को अभी लाइक ज़रूर कर दें और कमेंट में हर हर महादेव ज़रूर लिख दें। तो आइए दोस्तों जान लेते हैं कि इस बार 11 मार्च को इस महाशिवरात्रि पर किन राशि वालों की चमकने वाली है किस्मत। दोस्तों बता दें कि महाशिवरात्रि का त्योहार फागुन महीने की चतुर्दशी तिथि को मनाया जाता है। बता दें कि इस बार ये महाशिवरात्रि का पावन पर्व 11 मार्च यानी गुरुवार को है। इस दिन सुबह नौ बजकर बाईस मिनट तक महान कल्याणकारी शिव योग भी विद्यमान रहेगा। उसके बाद सभी कार्यों में सिद्धि दिलाने वाला सिद्धि योग आरंभ हो जाएगा। शिव योग को स्वयं भगवान शिव से आशीर्वाद प्राप्त है कि जो तुम्हारे उपस्थित रहने पर कोई भी धर्म कर्म, मांगलिक अनुष्ठान आदि कार्य करेगा, वह संकल्पित कार्य कभी भी बाधित नहीं होगा। उसका कार्य का सुपरिणाम कभी भी निष्फल नहीं रहेगा। इसीलिए इस योग में किए गए शुभ कर्मों का फल मनुष्य को सदैव मिलता है। बता दें कि इस बार की चतुर्दशी तिथि का प्रारंभ 11 मार्च दोपहर दो बजकर चालीस मिनट पर शुरू होगा और इस तिथि की समाप्ति 12 मार्च की दोपहर बारह बजकर तेईस मिनट पर होगा। इस दिन शिव योग लगा रहेगा और साथ ही घनिष्ठा नक्षत्र रहेगा और चंद्रमा मकर राशि में रहेगा। इसीलिए इस बार की महाशिवरात्रि बेहद ही खास मानी जा रही है। इस साल शिवरात्रि की पूजा संपूर्ण विधि विधान के साथ करने से आपकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण होंगी। दोस्तों ज्योतिष की माने तो इस बार की महाशिवरात्रि और इन सारे संयोग का फायदा कुल सात राशि वालों को मिलने वाला है। अब चलिए आपको बता देते हैं कि आखिर ये भाग्यशाली राशियां कौन सी हैं जिनकी हम यहाँ पर बात कर रही हैं। दोस्तों बता दें कि सबसे पहली जो राशि है वह है मेष राशि। जी हाँ, बता दें कि इस राशि के लोगों को इस दौरान धन अर्जित करने के नए अवसर मिलने वाले हैं। अगर आप एक स्टूडेंट हैं और नौकरी की तलाश कर तलाश कर रहे हैं तो यह समय आपके लिए उत्तम रहने वाला है। जी हाँ, वहीं जो लोग पहले से ही नौकरी कर रहे हैं और किसी बड़ी कंपनी में शिफ्ट करना चाहते हैं, उनके लिए भी यह समय काफ़ी ज़्यादा शुभ रहने वाला है। जी हाँ, बता दें कि इन राशि वालों को महादेव की कृपा से अब काफ़ी ज़्यादा धन लाभ होने वाला है। आपके बिजनेस में और व्यवसाय में बिक्री में तेज़ी से उछाल आ सकता है। बता दें कि जो लोग नया बिजनेस खोलने की सोच रहे हैं या फिर वर्तमान बिजनेस को ही और बड़ा करना चाहते हैं, उनके लिए भी यह शिवरात्रि का समय बहुत ही ज़्यादा शुभ और फलदायी रहने वाला है। दोस्तों, अब बात करते हैं अगली राशि जो कि है तुला राशि। जी हाँ, बता दें कि इन राशि के लोगों को व्यापार और नौकरी में सफलता मिलने वाली है। आप लोगों को हर जगह से पॉजिटिव फल मिलेगा। बेरोजगारों को इस दौरान नई नौकरी के अवसर प्राप्त होने वाले हैं। इस दौरान आपके किसी कानूनी विवाद का निपटारा भी हो जाएगा। इस दौरान आपको इनकम में बढ़ोतरी देखने को मिलेगी। साथ ही साथ चल रही पुरानी समस्याओं से आपको छुटकारा भी प्राप्त होगा। दोस्तों, अगली राशि है कर्क राशि। जी हाँ, बता दें कि इस राशि के लोगों को अपनी किस्मत के बल पर घर बैठे पैसों की आमदनी होने वाली है। जी हाँ, इस दौरान आपके पास कई सारे ऐसे मौके भी आएंगे जिससे कि आपको भविष्य में और भी ज़्यादा फ़ायदा मिलने वाला है। इस राशि के लोगों को इस महाशिवरात्रि में इन राशि वाले लोगों को इस दौरान माता लक्ष्मी जी की भी आराधना करनी चाहिए। दोस्तों, अगली राशि है कन्या राशि। जी हाँ, बता दें कि महादेव की कृपा अब कन्या राशि के लोगों पर अपार बरसने वाली है। महादेव की पूजा कर आपको इस दौरान जल्दी और अधिक लाभ मिलने वाला है। बता दें कि आप लोगों को शिवरात्रि के दिनों में पैसा कहीं निवेश करने के बारे में सोचना चाहिए। कोई प्रॉपर्टी खरीदना हो, कोई बिजनेस शुरू करना हो या आपका पैसों से रिलेटेड कोई भी काम हो, आप इस समय में ज़रूर करें। आप इस दौरान पाएंगे कि इस दौरान आपके द्वारा खर्च किए गए पैसों का लाभ आपको जल्द मिलने लगेगा। दोस्तों, अगली जो राशि है वह है मकर राशि। जी हाँ दोस्तों, इस राशि के लोग इस दौरान धन से संबंधित जो भी काम करेंगे उसमें आपका जो भाग्य है वो आपका खूब सारा साथ देगा। आपको इस दौरान किसी करीबी के द्वारा धन लाभ होने की संभावना बन रही है। ऐसे में इस दौरान आप अपने करीबी लोगों से मेल जोल बढ़ाकर रखिए। आपको उनकी वजह से इस दौरान बहुत बड़ा लाभ देखने को मिलेगा।
दोस्तों, अगली जो राशि है वह है सिंह राशि। जी हाँ, बता दें कि इस राशि के लोग इस दौरान थोड़ी सी मेहनत करने में अधिक फ़ायदा और अधिक धन लाभ कमाने में सफल रहेंगे। बता दें कि इस राशि वाले लोगों की धन के मामले में किस्मत तो अच्छी है, लेकिन आपको इस दौरान थोड़ा सा बस प्रयास करने की ज़रूरत है और फिर आपके सभी रास्ते अपने आप से खुलने लग जाएंगे। साथ ही साथ आप लोग इस शिवरात्रि में भगवान शिव जी के नाम का व्रत ज़रूर रखें, इससे आपको बहुत ही ज़्यादा लाभ देखने को मिलेगा। दोस्तों, अंतिम राशि है कुंभ राशि। जी हाँ, बता दें कि इस राशि वाले लोगों को नौकरी और व्यापार में सफलता देखने को मिलेगी। आपको हर जगह से इस दौरान पॉजिटिव फल मिलेगा। इस दौरान बेरोजगारों को नई नौकरी के अवसर प्राप्त होंगे। इस दौरान आपके किसी कानूनी विवाद का निपटारा भी होगा। नौकरी के क्षेत्र में आपका प्रमोशन भी हो सकता है। साथ ही साथ आपकी जितनी भी कोई भी पुरानी समस्याएं हैं, परेशानियां हैं, उन सब से आपको इस दौरान छुटकारा प्राप्त होगा। दोस्तों, बाकी की जो पांच राशियां हैं, यानी कि वृषभ राशि, मिथुन राशि, धनु राशि, मीन राशि और वृश्चिक राशि, बता दें कि इन राशि के लोगों के लिए ये समय मध्यम फलदायी रहने वाला है। इनका कोई जो पुराना काम जो रुका हुआ था काफ़ी दिनों से, वह अब महादेव की कृपा से पूरा हो जाएगा। साथ ही साथ आपको इस महाशिवरात्रि पर कोई बहुत अच्छी खबर भी सुनने को मिल सकती है। दोस्तों, आपसे अनुरोध है कि आप कमेंट सेक्शन में सच्चे दिल से हर हर महादेव अवश्य लिख दें। आपकी राशि कौन सी है ये भी हमें कमेंट में लिखकर ज़रूर बताएं। वीडियो को जितना हो सके अपने व्हाट्सएप और Facebook पर शेयर कर दें। धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।